गूद मॉर्णिंग इस्टुडेंट जैस्री टिसना अब तू प्रिविएस क्लास भी कम्पिटेग एक्सराइस 4.3 हम क्यूशन नुबर 5 ता कम्पिट कर चुके थे एक्सराइस 4.3 के आज हम डूव करते हैं, क्योशन नुबर 6 की और क्योशन नुबर 6 है? क्योशन नुबर 6 एक्सराइस 4.3 तो कोई क्या वह कहा रहा है? इस दा वर्क एनी यह थे, वर्क एन्याय जो गाम किया गाए, वाय एक वरी, समझा स्वर produce कर्या है, एक एक वर्क्राइब करक्द इनले DRgrure, और के रच्छ के गारदी गार्onds, इस र Arel it देगे जर्कद और स्वर्क्राइब कर्या है, पहले लिए वर्क, वर्क दन बाय बोड़ी on activation of constant force तो वर्क दन, पहला लिखो क्या? लेट वर्क दन, लेट वर्क दन बाय बोड़ी, बाय बोड़ी, लेट वर्क दन बाय बोड़ी, लेट वर्क दन बाय बोड़ी on application, इस वर्क दन बाय बोड़ी is y, क्या माना आपने? y, एंड दिस्टेंस एंड दिस्टेंस इस x, और दिस्टेंस क्या माने आपने? x माने, आपने दो सपोस्ट के एक, क्योंकि टू वैडेबल में आपको equation बनने, पहले आपने सपोस्ट क्या वर्क दन बाय बोड़ी, जो वर्क होगा, एक बोड़ी के दार हो य माना, और जो डिस्टेंस टैवल हो रही है, वो क्या माना? x माना? अब देखो इसमे एक यूज वाय वर्क प्रपोस्टनल तो जो वर्क दन बाय बोड़ी ओन एप्लिकेशन ओफ ए कॉंस्टेंट फोर्स जो वर्क दन हुआ है, वर्क दन क्या हो है? y, वर्क दन क्या हो है y, जो वर्क दन बाय बाय बोड़ी ओन एक प्रपोस्टनल तो यह इसको बोलते, अगे, y is directly proportional to x. आपना है, science में पढ़ा होगा, proportional का sign रहना? directly proportional एक तो बहता है directly proportional और रहो एक बहता है indirectly proportional dairectly proportional मालगभ जब कोई तो जो unit कोई दो variable आपकह समें इस formula हो यानिकि दोनों आपकहस मैं numerator में होगा और अगर इसका आग इन्वर्सिल प्रपोशनल पूछते तो य एक इन्वर्सिल प्रपोशनल तो इन्वर्सिल प्रपोशनल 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 प वो किसके डारेकर प्रोस्ट्राइन है? डिस्ट्रेंस ट्रेवल के, तो डिस्ट्रेंस ट्रेवल आके दिस्ट्रेवल के लिश्केAD सवेट निया है यह समझ bolehड में बा रीकर प्रकोश नलेकर सेही • प्रपोशित का साइम् एंट प्रकोशन ज duplication खी अऴद अब आगएदा, express this in the form of an equation, अब इसको express करो जो आपके बता है कि इस इस form of equation in two variables, इस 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 to variable बता है वर्ट को दन, गोरी य बता है a variable और दिद्द इस to the X, And draw the graph of the same । और graph को द्रहु करना है By आपको आपको जो consistent मैंने बोलगा न, कि यहांपे अगर proportional का sign वो भटेगा तो क्या आएगा यहांपे दिखावाया and taking the constant force as tutto5 यानि कि इस ayråاي को sign भटाएंगे न, तो constant के लिखावाया भाया वी यह जब भी प्रपोस्टनल का साइन भुटता है ना, वहां पर क्या आता है? इक्वल आता है, क्या आता है? इक्वल और इक्वल के बाद एक कॉंस्टेंट उस करना है और आपको तुश्टन में क्या है, तेकिंग ता कॉंस्टेंट फोर था फाइफ इनित लेते भी करना है और आता है यह जो रिए फोर इस इक्वेशन को ग्राफ पर प्लॉट करना है चलो अब आगे वाई बाद फाइब आपको अब एक्वेशन बाद इसको इपो एक्वेशन बराबर अगर एक्वेशन दाबाद जिरो रखोगे then y बराबर क्या हो जाएगा y बराबर 5 इंटू 0 5 इंटू 0 तो y बराबर आपको हो जाएगी y बराबर 0 ओके अब x की value 1 रखते हैं if x बराबर यहाँ पर x की value 1 रखे क्योंकि मैं तो graph paper अगर पर points को plot करना इसलिए मैं 3-4 x और y के point निगालके graph paper to plot करना x की value 0 थी y की 0 आए x की 1 रखना then and y की कित्की अदेगी आपकी value y बराबर 5x है ना तो 5x यहने की 5 into x 5 अजया 5 तो आपकी y की value अदेगी 5 ok अब x की value 1 रखी अब x की value minus 1 रखनाओ if x बराबर if x बराबर minus 1 x की वाली की रखनाओ minus 1 then y बराबर क्या हो जाएगा 5 into minus 1 5 into minus 1 5 बराबर 5 तो y आपकी value हो जाएगी minus y होगी के नहीं होगी 5 बराबर 5 और इसके आपके plus यह positive है और यह negative है plus multiply minus क्या हता है minus ok हमने तीन point को plot कर लिया इसको बना के तो हमको फिटेबल के सिथास we get we get table for for various value of various value of x and y x और y की value पिले पिले की और x और y की value जो हमने जो भी value रखी जो इसमें plot रखते है एक दरफ x रखता हूं और एक दरफ y x की value पहले 0 रखी तो y की value क्या 0 when x equals 0 तो y equals 0 जब x की value रखी तो y की value 55 जब x की value रखी तो y की value 55 minus 1 रखी और minus y इस तरीके से हमको table बिली और इस table को आप जागते है number line पर sorry graph पर plot करते है इतना fast not down करो fastly या i screen shot ले ले लेना वैश्वड़ाँ collect हूं अब हूं क्या करते हैं यह जो value आई हमारी उसको graph record पर plot करते हैं तो आपको बता है graph record आपको बनान आते हैं maximum ता आदर value क्याईगी 5 तो रहेगी I am zero origin point 5, 1, 2, 3, 4, 5, minus 1, minus 2, minus 5, okay? जो, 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 जो? विल्गें कि मैंने ग्राफ बना दिया यह X है यह X की नेगेटीव वेल्यू X की यह positive वेल्यू उस्तरफाई की राइट साड़ X की negative वेल्यू उस्तरफाई गे यह Y की वेल्यू है positive upper side यानी की upside और यह Y की value negative पहला है point 00 तो यह X की value एक्स के लिए आपको मैंने उसमें पर पता थे लिए एक वारीजेंट लिए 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 और पॉजिति वैल्यू वालुव तो वर्टिकल भी देखना है अपसाइट और यगर नेकेटिव वैल्यू है तो वर्टिकल भी देखना है डाउंसाइट समुझ मागया डेल्यों सुप करते हैं कि इस जी दिए पर जानीं के यह वाइक भी है और क्योंकि ओरीजने क्या और जानी सब्सक्ता क्या है कैसी सब्सक्राइब एक और चल्वाइक लिए समय इस रही होता है तो यह तो फिर आपको एस दिए वैल्यों और Y के लिए 5 प्लॉट करें एक्स की वेल्यू 1 यह रिए यानि यह ऐसे ओरिजेंटल देखा ना ऐसे देखा ना और Y के लिए 5 अपर साइड देखोगे के डाउसाइड अपर साइड देखोगे तो X Y के लिए 5 X के लिए 1, Y के लिए 5 देखो 5 देखो 5 देखो 1 के उसी direction होनी चीए यह लोगे ओके यह 1 के direction में लिखे मनें यूदाही कि आप 2 के direction में चले जाओ, क्योंकि X के value 1 है और उसी direction में अपने ऊपर ना इसी direction हो देखो जो लोट लोट में मिला उना उसी direction में फिर minus 1 और minus 5 X की value minus 1 इह रही इसी direction में अपने को देखो अब X की value minus 1 इती ही इसके लेफ साइड देखा और इसी direction में आपको नीचे आना है देखो यह नीचे आए उसी direction में आ रहे और minus 5 तो यह आपके इधर आज़ेगा almost ठीक है यह हो जाएगा minus 1 इस तीनो वेल्यू को y को तीनो वेल्यू से plot करें आपको आपस में जोर दो ठीक है ऐसे क्या मिलेगी आपको straight line मिलेगी और एक और बात बता देता हूं के हमेशा आपको पहले बता है 2 variable में हम जब भी graph बनाते हैं तो हमारा पहले भी straight आ रहा था और आज मिलेगी जो point plot के हो straight है अभी question finished नहीं हुआ है हमारा also read from the graph graph से read करो the work done when the distance traveled by the body is 2 unit अब देखो अभी अबने क्या किया पहले vibra 5x से equation मनाई अब फिर उसके बाद graph plot क्या अब लिखावाई also read from the graph graph से read करो the work done when the distance graph से read करना है read from the graph the work done when the distance traveled by the body is 2 unit work done कितना होगा अब देखो इसका first is 2 unit तो बताओ work कितन कितना होगा y अब आपने क्या लिखादा 5x एना पहले लिखेशन मनी थी 5 constant था और x travel distance तो बताओ the distance traveled by the body जब 2 unit आपकी होगी क्या distance है यह distance कितनी है 2 unit होगी तो जो work done होगा हो कितना होगा when put when put when distance is the distance is when distance is 2 unit when distance is 2 unit then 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 पिर क्या होगा work done by the body work done work done by the body work done कितना होगा while और आपने x की ते बेली किते है कि 2 unit तो 5 to 2 5 to 2 किते होगी 10 unit होगी तो work done किता होगा 10 unit unit पे कुछ भी हो सकता है ओके अब आता है second second है zero unit जब zero unit हो distance पेल तो पता बर कितना होगा तो वही फॉर्म्ला वाइबरा को 5x वाइबरा को 5x when distance is when distance is जब distance क्या हो zero unit zero unit हो then work done work done by the body by the body body के तरह परक्टन किता होगा y पराबर 5x है 5x to x 5x एकी बात है x पराबर कितना होगे zero unit x पराबर zero तो y पराबर हो जाएगे आपकी zero okay कैसे होई zero 5x पराबर 5x x एकी बात होगे तो 5 का zero से करेगे तो zero तो कैसे होगे य आपका कुछी नेकर दिशाता है पास्टीस को नोटाउं करो now students we are moving on question number 7 the question number 7 is yamini and Fatima two students of class 9 of a school together contribute rupees 100 towards the prime minister relief fund to help the earth get victim क्या मीन से yamini और Fatima करके दोगल से two students of class 9 जो की class 9 किये together contribute आपस में contribute करती है दोनों मिल कर कौन-कौन यामini और Fatima मिलकर दोनों contribute करती है 100 rupees का towards the prime minister relief fund किसके fund में prime minister के relief fund में to help the earth कोई victim earth pack से जो PD करना उनकी लोग मदद करते तो उसमें दो गल से यामini और Fatima दोनों मिलकर अपना contribution 100 rupees का देती है write a linear equation आपको linear equation लिखनी है which is satisfied this data जो कि इस data को satisfied करें you may take their contribute as rupees x and y आप उनका contribution x रूपे में भी ले सकते हो और y रूपे में भी ले सकते हो draw the graph of the same और उसका graph भी बनाना है तो question no.7 इस तरीके से ठीक है यामini और Fatima है तो आप you may take their contribution as x rupees and y rupees तो let the contribution let the let the contribution contribution of Fatima is rupees x and the contribution the contribution the contribution the contribution of रूपे में रूपे में यामिन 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 rupees y okay tuition with y y together contribute 100 rupees यामिन का contribution यामिन यामिन का यामिन का contribution 100 rupees रूपे तो according to tuition according to 100 rupees रूपे यामिन का contribution यामिन का contribution x रूपे यामिन का contribution 100 कि का हो रहा है? 100 दोना है लिद्धिया, 100 ओके? और इसके लिए linear equation भी बन गई हो भी two variable रहे हैं, एक variable है x और एक variable है y दोनों का contribution मिलकर कितना बन रहा है? 100 भी बन रहा है अब आपको इसके लिए क्या बनाना है? graph बनाना है कैसे बनेगा graph? दोनों का contribution 100 रहा है always तो इसका और इसका दोनों का add 100 बनाचा इफ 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 एक बनाबर अगर x की वेल्व आप 0 रखते हो अगर x की वेल्व आप किया रखते हो 0 इफ य गराबर, y क्या हो जाएगा? 100-x और वैल्व जाएगा रखते हो x की 0, 100-0 यानि की y की वेल्व भी 100 x की वेल्व 0 रखी, तो y की वेल्व 100 है वही आपको काम करना है? graph बनाच करने में लिए point को determine करना है second, जब आब x की वेल्व में 50 रखना है if x equal to 50 अगर x की वेल्व में 50 रखता हूँ then y की वेल्व जाएगा? 100-50, 100-x यानि की x की वेल्व 50 60-100 में 50 रखता हूँ x की वेल्व 50 रखता हूँ अब x की वाल्य में 100 रताम, x की वाल्य में 100, if x equal to 100, then y equal to 100 minus x की वाल्य 100, 100 minus 100, y equal to 0, okay? तो हमने team point बना है, x की वाल्य 0 तो y की 100, x की वाल्य 50 तो y की 50, x की वाल्य 100 तो y की वाल्य वाल्य किती आ गई? 0 आ गई ला? So, we get table for various value of various value of x and y. अब x और y की various value के लें को क्या मिल्या? एक table में चाहिए. यहां को लिखे x और यहां लिखे y. x की वाल्य वाल्य चाहिए, 0 तो y की वाल्य 100, फिर x की वाल्य 50, तो y की वाल्य 50, okay? अब इस point को मैं क्या करता हूँ? टेबल पर graph कर plot कर लेता हूँ, only मैं इसको रहने दे जब आपी पूरा रश कर लेता हूँ. मैं graph अभी draw करता हूँ, okay? पांत अपर जाने आप 100 टका है न, तो 10, 10 लगे भी लेके, अगर 10, 10 लगे आप लोगे, तो 10 values आजाएगी, और 20, 20 लगे आप लोगे तो 5 values आएगी, तो मैं 10, 10 लगे भी लेता हूँ, या horizon point 0, 10, 20, 30, 40, 50, gap ये equal होना चाहिए सारा, आप graph paper पर अच्छे से plot करना, 60, 70, 80, 90 और ये 100, similar way मी चली कर देता हूँ मैं, minus 10, minus, minus 10, minus 20, minus 30, minus 40, minus 50, minus 60, minus 70, minus 80, minus 90, minus 100, फड़ा बड़ा बढ़िया है, 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 और ये 100, minus 10, minus 50, minus 60, minus 80, minus 60, अगर आप चाहते हैं इसको 2020 का गेप लेकर अच्छे से बना रहा है आप इसको 2020 का गेप लेकर अच्छे से बनाना है जब x की VALUE 0 तो y की VALUE के हैं 100 x की VALUE पेलिए आपको कहां देखना और horizontal line देगें ये वाझे line और y की VALUE पेलिए आपको vertically alive देखने x की VALUE 0 और y की VALUE के आई 100 तो यह यहांपे PLOT हुआ 0 और 100 ऑक्रोड की यहां इनकी जीरो के डिरेक्षिन के यहां सु सु शाय T कि में जाना है और यहां धर दोखे गें स्क पहते, stee को से जाय को ऐखने स्क्वास कि था जाना है 100 और Y की वेल्यू 0 तो वही बात हुए देखो X की वेल्यू X की वेल्यू 100 का होगी यह रही और Y की वेल्यू 0 और Y की वेल्यू 0 का होगी यहां होगी तो X की वेल्यू 100 यहां होगी और Y की वेल्यू 0 यहां पे प्लॉट होगा और ये, पॉइट का प्लॉट था? यहां प्लॉट था? is expected और लगण सो क्योंकि उपड़, देखो, ήचा की है under 100 यहां हो गया अब उपड़ जह लॉट या डिंड जाने की जभर में नहीं हय यहां पर वैप न क्रीचर वड कती जाए और व्ड-ड न सी अब इसको आपस में मैच कर लेना तो आपकी क्या आईगी एक श्रेट लाइन आएगा ओके बस आज के रिए इतना ये दोनों कुशन आपको अपनी नॉर्ट में करना है थैंक्यू बच्वाइब